एक रेगिस्तान जिसके दूर दूर तक सिर्फ रेत, गर्मी और सूखापन था, पानी की कमी थी, बहुत कम लोग वहां पर रहते थे और आने जाने वाले लोग भी बहुत कम ही थे। लेकिन आज उसी बंजर ज़मीन पर दुनिया का सबसे शानदार और वेल नोन टूरिज्म बसा है। मैं बात कर रहा हूँ dubai की। लेकिन ये तो सारी वो चीज़ें जो आपने देखी है, आपको दिखाई गई है। जितना पैसा इनके पास है और वो कमाते जा रहे हैं, क्या उसके पीछे कोई सैक्रिफाइस भी हो रहा है? किसी को डिस्ट्रक्शन फेस करना पड़ रहा है? क्या है डिस्ट्रक्टिव साइड ऑफ dubai? कहा जाता है कि black soil, black cotton soil construction के लिए आइडियल नहीं है। मतलब इसके प्रॉपर्टीज ही कुछ ऐसे हैं जिसके चलते फाउंडेशन, प्लिंथ बीम्स और फ्लोर्स ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो सोचो, अगर यही कॉन्क्रीट वाला कंस्ट्रक्शन अगर रेत में, डेजर्ट में करना हो तो क्या ये पॉसिबल है? देखते हैं गूगल क्या कहता है। लेकिन ये कैसे पॉसिबल हो गया? यहाँ तो पहले डेजर्ट था। dubai ने कई इंपॉसिबल प्रोजेक्ट्स को अंजाम दिया है, लेकिन ऐसे और भी कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जिनको dubai ने करने की तो कोशिश करी, लेकिन वो उल्टे dubai के ऊपर ही भारी पड़ गए। दो हज़ार तीन में वर्ल्ड नाम के तीन सौ आइलैंड वर्ल्ड के शेप में बनाने का प्रोजेक्ट dubai के शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम ने डिसाइड किया था। दो हज़ार आठ आते आते ये प्रोजेक्ट कंप्लीट तो हो गया, लेकिन एक लाख करोड़ का ये प्रोजेक्ट अनफॉर्चुनेटली फेल हो गया। एक्चुअली लॉन्च के एक दो सालों में ही ये आइलैंड इरोड होने लगे थे। इनको बनाने के लिए जो रेत यूज हुई थी वो वही के कम गहरे समंदर से निकाल कर यूज हुई थी, जिसके चलते वहां के हाई प्रेशर के कारण dubai के ओशन में चेंजेस होने लगे। इवन इसके साथ बाकी प्रोजेक्ट्स ने भी विंड के नेचुरल फ्लो को हिला के रख दिया, जिसके कारण ना सिर्फ ये वर्ल्ड आइलैंड्स के इरोजन का कारण बने, बल्कि dubai की एक्चुअल कोस्ट लाइन भी इरोड होने लगी। उसके अलावा मरीन लाइफ का भी क्या हाल हुआ होगा, सोच कर देखो। पिछले तीस सालों में dubai ने कम टाइम में बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ करी है, लेकिन इसका वाइल्ड लाइफ के ऊपर बहुत ही ज़्यादा इंपैक्ट पड़ा है। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ने भी नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करते हुए वाटर को पोल्यूट किया है और एनवायरमेंटल कंडीशंस के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ा है। इवन रिसेंटली चौदह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को dubai में हुए एक्सेसिव रेनफॉल के पीछे क्लाइमेटिक चेंज का ही हाथ है।
Here is fully flooded. There, there is a building have no electricity, no water. All, uh, also food not getting uh, for tenant.
एक रेगिस्तान से भरी जगह जिसको कंक्रीट से ढक के आर्टिफिशियल आइलैंड से लेके क्लाउड सीडिंग से बारिश तक कई चीज़ें आर्टिफिशियली करी जाती हो, वहां पर नेचर के साथ खिलवाड़ नहीं हो रही है तो और क्या हो रहा है। दिन ब दिन हम डेवलपमेंट की आड़ में नेचर के डिस्ट्रक्शन को नज़रअंदाज कर रहे हैं, जिसका नतीजा क्या हो सकता है यह हमें dubai का अनएक्सपेक्टेड रेनफॉल और वहाँ के फ्लड्स ने बता दिया है।
So this is not a time lapse, this is real. I've never seen this much lightning in my life before. This is crazy.
बाकी आपको इसके ऊपर क्या कहना है कमेंट्स में ज़रूर बताओ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।